इस वक्त की बड़ी खबर आ रहे हैं जम्मू से आपको बता दे जम्मू कश्मीर में आतन की हमला हुआ है जी हाँ हमला जम्मू पठान कोट हाईवे परिस्थे सुन्जवान आर्मी कैम्प पर हुआ है इस मामले में सेना का एक जवान शहीद हो गया है जबकि तीन नागरे घायल हो गए है आपको बता दे घायलों में एक जवान की बेटी भी शामिल है आतन की रिहाईशी इलाकों में निशाना बना पायरिंग कर रहे है सबी हमलावर पाकिस्तानी आतन की बताये जा रहे है जी हाँ इस वक्त की बड़ी खबर जम्मू से प्राप्त सूचना के मताबिक पायरिंग सुभा चार पच्पन से जारी है जी हाँ यारी पिछले आठ घटे से ओपरेशन चल रहा है घटना के बाद जम्मू शहर में रैड अलर्ट जारी कर दिया गया है कैम्प के नजदी की सभी स्कूलों को बंद करा दिया गया है सेना और पुलिस हाईवे पर आने जाने वाली कारियों की तलाशी ले रही है इसी मामले पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जम्मू से रवी शर्मा जूर चुके है सब जाता कि हम आपको बता देना चाहते हैं कि सुबा पांच बजे के करीव जो चे शुजमा इलाका है यहां पर आर्मी का जो कैम्प है इस कैम्प के अंदर जो थे तीन जा चार की संक्या में जो मिली टेंस थे वो फैमली क्वार्टर जो है उनमें इंटर हो गे और जो सबसे पहला इंपूर्ट हमारे पास है था उसमें एक जेशी हो आर्मी का जो था और उनकी एक चोटी बच्ची जो थी वो गाइल हो गए थे जहां पर इस समय मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो में गेट है आर्मी केम्प सुजमा का बहां जो है पूरी तरह से बंदवस्त जो है पुलिस के जवानय जहां पर इनाथ है और बख्टर बंद गाडियां जो है पुलिस की वह यहां पर तैनाथ हैं और साथी अर्मी के कमांडर उनमें इन्हीं वह यहां पर तैनाथ हैhou इसी भी किका जैया पो HU थे लेकिन फिल हाल आर्मी जो है केम्प के अंदर जो है वो अपना उप्रेशन इस समय कर रही है फाइरिंग लगातार वहां पे चल रही है लेकन अंदर की स्थी जो है वो तभी साफ होगी जब मीडिया करमी वो अंदर की तरफ जाने दिया जाएगा जब वहां पे कुछ पता च है वो इस समय बाहर जो है वो वेट कर रहे हैं अभी तक मुझे लगता है कि जो इनकोंट्र है यह थोड़ा लंबा चलेगा जब पूरी तरह से आर्मी अंदर जो है इनकोंट्र खदम करके मिल जो अंदर गुतर हुए है उनको मार के जब बाहर आएंगे तो बाहर मीडिया स जब बात होगी तो तभी बदा चलेगा जी सर